हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, जय श्री कृष्णा। कैसे हो आप सभी? आज तो अभी सुबह के 9:25 हुए और मैं सारा घर का काम करके रेडी हो गई हूँ, क्योंकि आज घर पे मम्मी है, इसलिए मम्मी ने सारा काम में मुझे हाथ बटाया है, तो मैं जल्दी फ्री हो गई हूँ। आज मैंने एक सुविचार पढ़ा है जो मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहूँगी कि देर से बनो पर ज़रूर कुछ बनो, देर से बनो पर ज़रूर कुछ बनो, क्योंकि लोग वक्त के साथ खैरियत नहीं हैसियत पूछते हैं। क्योंकि लोग वक्त के साथ खैरियत नहीं हैसियत पूछते हैं। हमारा घुघू महाराज मयन आज घर पे ही है, क्योंकि उसको थोड़ा सा बुखार आ गया था, तो मैंने आज उसको स्कूल नहीं भेजा है। वो सो रहा है और नानी उसके पैर दबा रही है। है ना मयन? स्कूले जाऊँ तारे? <laughs> स्कूल जाने की कभी हाँ ही नहीं पाड़ता, उसको जाना ही नहीं होता स्कूल। <laughs> अभी तो मेरे पास वक्त है तो, और मेरे बाल भी ड्राई हो गए हैं, तो मैं सोच रही हूँ कि मम्मी के हाथों से अपने सिर पे ऑयल का मसाज करवा लूँ, है ना मम्मी? हाँ। <laughs> मम्मी मेरे सिर पे अच्छा मसाज कर रही है ऑयल का। मेरा हेयर फॉल बहुत हो रहा था, तो मैंने होम्योपैथिक ट्रीटमेंट शुरू की है। उसमें होम्योपैथिक का ये डॉक्टर बत्रास का शैम्पू, कंडीशनर और ये ऑयल है, और साथ में ये दवा भी है जो सुबह शाम मुझे लेनी होती है। और मैंने होम्योपैथिक डॉक्टर की अंडर के उसकी गाइडलाइन के अंडर मैंने ये ट्रीटमेंट शुरू की है। और वो डॉक्टर है डॉक्टर आनंद माकड़िया, जो मेरे भैया ही है। बहुत मस्त रिजल्ट मिला है, मेरा हेयर फॉल कम हो गया है। और आपको भी ये ट्रीटमेंट करवानी हो तो आप भी होम्योपैथिक ट्रीटमेंट कर सकते हो, वो आयुर्वेदिक है, बहुत अच्छा रिजल्ट उनका मिलता है। आज अभी मैंने खाना भी थोड़ा बहुत बना लिया है। मैंने क्या बनाया है वो मैं आप सभी को दिखा। मैंने गवार आलू की सब्जी बनाई है जो मयन की बहुत फेवरेट है। रोटी का आटा गूंद के रख दिया है, क्योंकि रोटी तो अभी हमें देर से बनानी है। मयन के नानू न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं और नानी और मयन दोनों खेल रहे हैं। <laughs> मैंने आप सभी को पहले भी बताया था और आज भी फिर से बता रही हूँ कि मैं मेरे व्लॉग में वर्किंग वुमन की पूरी लाइफस्टाइल बताती हूँ, क्योंकि मैं एक वर्किंग वुमन हूँ। मैं जो भी करती हूँ तो मैं मेरे व्लॉग में वर्किंग वुमन जो घर कैसे संभालती है वो भी दिखाती हूँ, जो प्लेस पर वो कैसे काम करती है वो भी दिखाती हूँ, और छुट्टियाँ हो तब मैं घूमने जाती हूँ तो वो ट्रैवल व्लॉग भी मैं आप सभी को दिखाती हूँ। तो मेरे व्लॉग में ये सारी बातें होंगी वर्किंग वुमन की लाइफस्टाइल की।
आज मैंने अपने स्कूल में साइंस की एक्टिविटी करवाई है, वो मैं आप सभी को दिखाऊंगी। वस्त्रों में विभिन्नता होती है तो मेरे सभी स्टूडेंट्स अलग अलग प्रकार के कपड़े के टुकड़े ये प्रोजेक्ट्स में गुंद से लगाए हैं और उसके नीचे नाम दिया है कि जैसे कॉटन, ऊन, रेशम वगैरह, ताकि सभी स्टूडेंट्स को कपड़े की पहचान हो। वो भी कपड़े को स्पर्श करके और देख के बता सकते हैं कि कौन सा वस्त्र किस रेशा से बना है। आज मैं दाल वड़ा बनाने वाली हूँ, तो ये दाल वड़ा का बैटर मैंने रेडी किया है और गैस पे तेल गरम करने के लिए रख दिया है। ये दाल वड़ा के बैटर को हाथ में लेकर उसको तेल में छोड़ देंगे। तेल गरम हो गया है तो गैस की फ्लेम हम धीमी रखेंगे और वड़ा को स्लो फ्लेम में ही फ्राई करना है। स्लो फ्लेम में फ्राई करने से ये वड़ा बहुत मस्त क्रिस्पी बनते हैं। और ये दाल वड़ा बाजार जैसे मस्त रेडी हो गए हैं।
Mayan को चिप्स बहुत पसंद है तो मैं मयन के लिए चिप्स बना रही हूँ। ये हो गई मयन के लिए चिप्स रेडी। શું ખાય છે મયન?
ચિપ્સ.
કેવી લાગી ચિપ્સ?
મસ્ત.
બહુ ભાવે છે તને?
હા.
હે, તો રોજ આજ ખાવું છે?
હા.
રોજ આ થોડી ના ખવાય, શાક રોટલી પણ ખાવા પડે ને.
ના.
તો શું ખાવું?
कल खाना खाने के बाद मयन को नींद आ रही थी तो उसको सुलाने में मैं ये व्लॉग का एंड करना ही भूल गई। तो आज सुबह उठ के ये व्लॉग का एंड करूँगी। आप सभी को मेरा व्लॉग कैसा लगा वो comment में ज़रूर बताएगा। मैं हर जो व्लॉग बनाती हूँ वो कैसे लगते हैं वो आप सभी मुझे comment में बताइए। और मेरा भैया जो होम्योपैथिक डॉक्टर है उसका कार्ड मैं ये व्लॉग में रख रही हूँ, आप उसके ज़रिए उसकी गाइडलाइन लेके आप अपनी ट्रीटमेंट करवा सकते हो। तो मैं उसका कार्ड इस व्लॉग में रख रही हूँ, तो आप सभी वो कार्ड देख लीजिएगा।
ये मेरा भैया का कार्ड है।
आज का मेरा व्लॉग इतना ही है। बाय, जय श्री कृष्णा।